Hello traders, welcome back to the another intraday stock video. आज इस वीडियो में बात करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ट्रेडर्स आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका भी परफॉर्मेंस जानेंगे, तो वीडियो पे आप पूरा बने रहे। और अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, आपको वहाँ लाइव मार्केट अपडेट और निफ्टी और बैंक निफ्टी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिलता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। तो ट्रेडर्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम जान लेते हैं हमारा पेड इक्विटी ग्रुप के बारे में। तो आज हम पेड इक्विटी ग्रुप में हमें तीन स्टॉक ट्रेड करने के दिए थे, जो कि हमारा फर्स्ट स्टॉक था ल्यूपिन। ल्यूपिन में आप देख सकते हैं ये स्टॉक में हमारा सारा टारगेट अचीव हुआ और ये स्टॉक जो है हमारा जैकपॉट साबित हुआ। और हमें सेकेंड स्टॉक था आईटीसी, जो कि गैप डाउन ओपनिंग हो गया था, जो कि ये स्टॉक में हमारा एंट्री ट्रिगर नहीं हुआ और ये स्टॉक में हमें एक छोटा सा एसएल देखने को मिला। तो ट्रेडर्स आज हमारा ल्यूपिन जो था वो स्टॉक हमारा जैकपॉट साबित हुआ। अगर ट्रेडर आप हमारा पेड इक्विटी ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आपको सिर्फ one double nine per month मिल रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप अभी जाके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ट्रेडर्स अब हम बात कर लेते हैं आज जो यूट्यूब स्टॉक में ट्रेड करने दिए थे उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो आज का हमारा फर्स्ट स्टॉक जो था आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से था, जो ट्रेडर्स इस लेवल के ब्रेकआउट करने पे, ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करने पे हमें बाइंग बोले थे, जो कि ट्रेडर्स ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट नहीं किया, जो कि हमारा ये लेवल था, तो इसमें हमारा कोई सा एंटी लेवल ट्रिगर नहीं हुआ, तो ये स्टॉक अवॉइड हो गया। तो ट्रेडर्स आप इसे कल के लिए भी ट्रैक कर सकते हैं। आप ये देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन बनाया और इसमें एक अच्छा पैटर्न भी, जो कि डब्ल्यू काइंड पैटर्न भी बना रहा है। अगर ट्रेडर आपको ये लेवल को कल नोटिस करना, अगर इसको ब्रेकआउट करता है तो इसमें भी एक अच्छा मूव देखने के लिए मिल सकता है। तो आज के लिए सेकेंड स्टॉक जो था इंडसइंड बैंक की तरफ से दिए थे, जो कि ये बॉक्स पैटर्न पे ब्रेकआउट करने पे, जो कि सक्सेसफुली यहाँ पे ब्रेकआउट दिखाया, जिसमें हमारा ये पोजीशन ट्रिगर हुआ और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग ये 1430 के पास। तो इसमें जो है हमारा फर्स्ट टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हो गया, सेकेंड टारगेट को करीब रहा। तो ये भी स्टॉक जो हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें भी ट्रेड किए होंगे तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज का हमारा थर्ड स्टॉक था गुजरात गैस की तरफ से है, जो कि इस पैटर्न पे ब्रेकआउट करने पे हमें बाइंग पोजीशन बनाना था, जो कि ये स्टॉक में ब्रेकआउट सक्सेसफुली हमें देखने को मिला, जो हमारा ये एंट्री पोजीशन था और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग ये 464 के पास। तो इसमें जो है हमारा दोनों टारगेट जो है बहुत आसानी के से अचीव हो गया और ये स्टॉक जो हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें ट्रेड किए होंगे तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज का हमारा फोर्थ स्टॉक था रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की तरफ से, जो कि इसमें हम यहाँ पे ब्रेकआउट करने दिए थे, जो कि इसमें भी एक अच्छा मूव देखने के लिए मिला, जो कि ये इसमें भी हमें सारा टारगेट अचीव देखने को मिला। तो ये भी स्टॉक हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें ट्रेड किए होंगे तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लें।
तो ट्रेडर्स अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो ट्रेडर्स कल के लिए हमारा फर्स्ट इंट्राडे स्टॉक हो जाएगा, भारतीय एयरटेल की तरफ से हो जाएगा। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो ट्रेंड लाइन जो आ रहा है ये मल्टीपल टाइम या रेजिस्टेंस की तरफ फॉलो कर चुका है। यहाँ पे ये फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया है, फिर ये सेकंड टाइम रिटेस्ट किया है, फिर ये थर्ड टाइम रिटेस्ट किया है। और ट्रेडर इसमें देखें ये जो ट्रेंड लाइन जो आ रहा है ये मल्टीपल टाइम या सपोर्ट की तरफ फॉलो कर चुका है। यहाँ पे फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया है, फिर ये सेकंड टाइम रिटेस्ट किया। और ट्रेडर्स ये एक पैटर्न भी बना रहा है जो कि एक ट्रायंगल काइंड ऑफ पैटर्न है। अगर ट्रेडर कल के सेशन में चांस है अगर ये रेजिस्टेंस को ट्रेंड लाइन जो ब्रेकआउट करेगा तब आपको यहाँ पे एक अच्छा मूव देखने के लिए मिलेगा। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 868 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 870 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 874 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 865 का। अगर ट्रेडर ये गैप अप ओपनिंग होता है, अगर 87 के नीचे भी ओपन होता है तो आपको यहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाना है और हमारा फर्स्ट टारगेट हो जाएगा 874 का और आपको सेकेंड टारगेट रखना है 878 के पास। तो कल के लिए हमारा ये जो फर्स्ट इंटरडे स्टॉक हो जाएगा तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो कल के लिए हमारा सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा गोदरेज प्रॉपर्टी की तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो ट्रेंड लाइन जो आ रहा है ये मल्टीपल टाइम या सपोर्ट की तरफ फॉलो कर चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये सेकंड टाइम रिटेस्ट किया और फिर ये थर्ड टाइम रिटेस्ट किया। और ट्रेडर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल टाइप का ये रेजिस्टेंस बनाया जो कि ये रेजिस्टेंस को रिटेस्ट करके मार्केट ये सपोर्ट के पास आता है। और आपको यहाँ पे देखें तो एक अच्छा खासा पैटर्न भी बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है जो कि एक एम पैटर्न हम इसे बोल सकते हैं। अगर ट्रेडर कल ये ट्रेंड लाइन को नीचे अगर ब्रेक डाउन करता है तब आपको यहाँ पे एक शॉर्ट सेल पोजीशन देखने के लिए मिलेगा। अगर ये ब्रेक डाउन करेगा तब आपको कल इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1654 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट इसमें रखेंगे 1650 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 1646 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 1658 का। अगर ट्रेडर ये नीचे ब्रेकडाउन करके अगर निकलेगा तब आपको इसमें अच्छा खासा शॉर्ट सेल पोजीशन बनाने का मौका मिलेगा। तो कल इस पे इस लेवल के नीचे आप शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं। तो कल के लिए हमारा ये सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो कल के लिए हमारा थर्ड स्टॉक हो जाएगा रेडिको के तरफ से। इसको भी ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। आप इसमें देख सकते हैं इसमें descending triangle point of pattern कह सकते हैं। आप यहाँ पे पहले देख सकते हैं इसमें एक डिसेंडिंग टाइप का एक ट्रेंड लाइन जो आ रहा है जो कि मल्टीपल टाइम या रेजिस्टेंस की तरफ फॉलो कर चुका है। यहाँ पे फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये सेकंड टाइम, फिर ये थर्ड टाइम और यहाँ पे ये बार बार रिटेस्ट कर रहा है। अगर ट्रेडर कल ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट कर देता है तब आपको यहाँ पे एक अच्छा मूव देखने के लिए मिलेगा। अगर ट्रेडर कल ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1256 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 1260 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे वन टू सिक्स फोर का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे वन टू फाइव टू का। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकलेगा तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट नहीं करता है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ जो एक हॉरिजॉन्टल टाइप का यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल टाइम यहाँ कैंडल सपोर्ट ले चुका है। सेकेंड टाइम लिया, फिर ये थर्ड टाइम, फिर ये फोर्थ टाइम और ये फिफ्थ टाइम भी ले चुका है। अगर ट्रेडर इसके नीचे ये ब्रेकडाउन कर देता है तब आपको यहाँ पे शॉर्ट सेल पोजीशन देखने के लिए मिलेगा, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा वन टू फोर थ्री से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे वन टू फोर जीरो का, सेकेंड टारगेट रखेंगे वन टू थ्री सिक्स का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे वन टू फोर सेवन का। अगर इससे नीचे ये ब्रेकडाउन करके निकलेगा तब आपको यहाँ पे शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए हमारा ये थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे ज़रूर टैग करें। तो बात कर लेते हैं कल के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक। कल के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक हो जाएगा वोल्टास की तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन जो आ रहा है ये मल्टीपल टाइम या रेजिस्टेंस की तरफ फॉलो कर चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये सेकंड टाइम, फिर यहाँ पे बार बार ये रेजिस्टेंस के पास एक कंसोलिडेशन कर रहा है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करता है तब आपको यहाँ पे एक अच्छा मूव देखने के लिए मिलेगा। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 870 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 873 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 876 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 866 का। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट नहीं करता है और मार्केट निगेटिव साइड जाता है तब आपको इस लेवल के अगर ये नीचे जाने के जाएगा तब आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन देखने के लिए मिलेगा। तो जिसमें हमारा शॉर्ट सेल पोजीशन में लेवल हो जाएगा 864 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 861 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 857 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 868 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के नीचे जाएगा तब आपको कल इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए हमारा ये फोर्थ इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले और टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन हो जाए, लिंक डिस्क्रिप्शन।